नमस्कार दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं बता दूं आप लोग हमेशा सोशल नेटवर्किंग से जुड़े होते हो, ऑलवेज ऑलवेज कनेक्ट होते हो, सोते टाइम, उठते टाइम, बैठते टाइम, खाते पीते, नहाते टाइम, उसके आगे की बात नहीं करेंगे हम लोग क्योंकि उस टाइम तो कोई नहीं करता है यूज, बात तो आप लोग समझ रहे होंगे। तो हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारे सोशल नेटवर्क से कितनी हानियां हैं, कितने नुकसान हैं हमारे लिए, हम यंग जनरेशन के स्टूडेंट्स के लिए, हम यंग जनरेशन के पब्लिक के लिए कितना इफेक्ट करता है ये, कितना इस बड़ा डिसएडवांटेज है। दोस्तों इसके बारे में बात करने वाले हैं जो आप लोगों की शायद जिंदगी बदल दे। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए दोस्तों कुछ अच्छा सीखते हैं। तो हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, डिसएडवांटेज ऑफ सोशल नेटवर्क की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? डिसएडवांटेज ऑफ सोशल नेटवर्क की बात करने वाले हैं। तो डिसएडवांटेज ऑफ सोशल नेटवर्क क्या होता है भाई? डिसएडवांटेज ऑफ सोशल नेटवर्क क्या होता है? सबसे पहली बात कि हमारा इसमें क्या होता है, 60% न्यूज जो होता है वो फेक होता है भाई। क्या होता है? 60% जो न्यूज होता है वो फेक होता है। आप लोग एक बात जान लो क्या होता है ये, ये 60% न्यूज हमारा फेक होता है। आप लोगों को पता है कि आजकल के समय में कोई भी बंदा धर्म के नाम पे कुछ भी डाल दिया, facebook पे कुछ भी, इंस्टा पे डाल दे रहा है, कुछ भी व्हाट्सएप पे लोग स्टेटस लगा दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं है रियलिटी है क्या। क्योंकि रियलिटी क्या है, क्या दंगा कराने के लिए, बवाल कराने के लिए, आपके माइंड पे इफेक्ट डालने के लिए, काफी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के लिए इंडिया लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, विलेज लेवल पे, हर जगह पे social media का प्रयोग किया जा रहा है। लेकिन 60% न्यूज फेक होती है, गलत होती है। इसलिए आप लोग social media से दूर रहने का प्रयास करें, social media से दूर रहने का प्रयास करें। इससे बहुत फायदे हैं, आपका डिस्ट्रैक्शंस नहीं होगा। सबसे बड़ी बात है टाइम वेस्ट। किसकी बात हम लोग कर रहे हैं? टाइम वेस्ट की बात कर रहे हैं। अब बताओ, सबसे बड़ी बात तो यही है ना कि आप लोग facebook खोलते हो एक मिनट के लिए, कितने मिनट के लिए सोच के खोलते हैं भाई, आ, मैं पढ़ रहा हूं, अच्छा ऐसा करता हूं कि मैं दो मिनट के लिए facebook खोलता हूं, दो मिनट बाद मैं facebook को बंद कर दूंगा। क्या करूंगा? दो मिनट बाद facebook को बंद कर दूंगा। लेकिन होता है क्या, होता है क्या बताइए? यही होता है, दो मिनट में आप facebook बंद कर देते हो, असंभव। दो मिनट में तो कोई नहीं बंद करता है भाई, कोई नहीं बंद कर सकता है दो मिनट में। वो दो घंटे में भी बंद करने का मन नहीं करता है, जबरदस्ती उसको लोग बंद करते हैं। व्हाट्सएप खोल लिए, सोचा कि हम ग्रुप देखेंगे, लेकिन ग्रुप करते करते पता चला फ्रेंड का चैट मैसेज आने लगा। जैसे ही फ्रेंड का मैसेज आया, कोई भी फ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, गर्लफ्रेंड भी हो सकती है, मैसेज आया, आपने बात करना शुरू किया, घंटे, दो घंटे, तीन घंटे बीत गए भाई। social media से क्या हुआ, कितना इफेक्ट पड़ रहा है। तीसरी चीज की अगर हम लोग बात कर लें तो इसमें आपकी डिटेल्स भी शेयर होती हैं, तो आप लोग डिटेल्स शेयर मत किया करो यार, कोई भी डिटेल्स हमारे social media पे शेयर मत किया करो, क्योंकि बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है डिटेल्स का। गूगल को सारी डिटेल्स पता रहती है, यही कारण है मेन एक्सेस होता है उसका social media, जिससे वो सारी डिटेल्स आपकी रखता है, आपके परिवार की, आपके खानदान की रखता है, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड के एक एक पर्सन की डिटेल रखता है। किस माध्यम से? social media के माध्यम से। इसलिए आप लोगों को social media के माध्यम से दूर रहना होता है। एक बात हम लोग और कर सकते हैं इसमें, निगेटिव कमेंट्स। क्या होता है भाई, निगेटिव कमेंट्स आते हैं। जैसे मान लो कोई भी वीडियो हमारा पड़ गया, कोई भी एक वीडियो पड़ गया, कोई किसी के घर के बच्ची ने डांस कर दिया अगर, तो लोग उस पर कमेंट मारना शुरू कर देंगे। उनको पता नहीं है कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, रियलिटी क्या है, लेकिन लोग कमेंट करना शुरू करते हैं कि नहीं, निगेटिव कमेंट। कोई बच्चा अपना पढ़ रहा है, कुछ मेहनत कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो उस पर लोग गलत कमेंट करना शुरू करेंगे। कोई धर्म का वीडियो डाल दिया तो उस पर गलत करना कमेंट शुरू करेंगे। कोई पॉलिटिशियंस की बात कर लें, किसी वीआईपी की बात कर लें, तो गलत कमेंट करना लोग शुरू करते हैं। तो इससे काफी ज्यादा निगेटिव इफेक्ट पड़ता है माइंड पे, गुस्सा आएगा, जुनून आएगा, प्रॉब्लम्स आएंगी, हमें लड़ना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? लड़ना पड़ता है। तो दोस्तों ये है निगेटिव कमेंट। हमारे social media यूज करने से निगेटिव कमेंट हमारे माइंड को भी आता है भाई, माइंड में भी आता है निगेटिव कमेंट। उसके बाद की बात कर लें तो ये डिस्ट्रैक्ट करता है भाई। ये क्या करता है? डिस्ट्रैक्ट करता है। ये डिस्ट्रैक्ट करता है। स्टडी, वर्क, एवरीथिंग की बात कर ले, किसी की बात कर ले हम, मान लो पढ़ रहे हो, आपका मोबाइल ऑन है, नेट ऑन है, एक मैसेज आया टुन, कैसे आता है मैसेज? एक रिंग आई टुन से, तो जैसे ही टुन से रिंग आई क्या हुआ? आप डिस्ट्रैक्ट। अरे मैसेज, आप उस मोबाइल को टच करो या ना करो, उसको यूज करो या ना करो, लेकिन एक बात जान लो कि आप डाइवर्ट हो गए। नहीं यूज करोगे तो भी थोड़ा टाइम वेस्ट करोगे, और यूज करोगे तब तो ज्यादा टाइम वेस्ट करोगे। होता है ऐसा? होता है कि नहीं होता है? कमेंट करके आप बताइएगा, हमें जरूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद की बात कर लें, अगर हम लास्ट की बात कर लें तो हमारे ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, हमारे ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है। किसे पड़ता है? ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है ज्यादा सोशल नेटवर्किंग यूज करने से। आजकल आप लोग सुन रहे हो कि ज्यादा पब्लिक पबजी यूज करने से लोग मर जा रहे हैं। पबजी खेलते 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 उनकी हालत कोमा में चले जा रहे हैं। ऐसे बहुत सारे केस सुनते होंगे आप लोग। तो दोस्तों ज्यादा सोशल नेटवर्किंग मत यूज किया करो, लेकिन हाँ यूज किया करो, अच्छे के लिए यूज किया करो। यूट्यूब यूज किया करो, हमारा वीडियो देखने के लिए यूज किया करो। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम होती है अगर, बिल्कुल आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में हमारे चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप कमेंट कर सकते हो, उसमें ज्वाइन हो सकते हो। फिर फ्री ऑफ कॉस्ट सारी क्लासेस हैं हमारी, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे, लेकिन अगर आपको कोई सुझाव देने का मन करा तो बिल्कुल आप कमेंट करिए, उस कमेंट का रिप्लाई मैं दूंगा। कोशिश करूंगा कि वीडियो के माध्यम से दूं ताकि आपको और भी मजा आए दोस्तों। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।